हेलो मित्रों, मैं हूँ Sumit Nagarkoti और आज मैं आपको एक ट्रक ड्राइवर के साथ हुई एक भयानक घटना की स्टोरी सुनाने जा रहा हूँ। रात का अंधेरा धीरे धीरे फैल रहा था। मैं अपने ट्रक को एक सुनसान सड़क पर चला रहा था। मेरा नाम अमित है और मैं एक ट्रक ड्राइवर हूँ। मुझे मैनेजर ने माल पहुँचाने के लिए भेजा था। सड़क पर कोई और वाहन नहीं था। मैंने रेडियो पर कुछ गाने लगाए और गाने के साथ गुनगुनाने लगा, लेकिन तभी मेरी नज़र एक लड़की पर पड़ी जो सड़क किनारे खड़ी थी। उसके हाथ में एक बैग था। वह किसी को लिफ्ट के लिए इशारा कर रही थी। मैंने अपना ट्रक रोका और उससे पूछा, क्या मैं तुम्हें कहीं छोड़ सकता हूँ? वह मुस्कुराई और बोली, जी हाँ, अगर आपको कोई परेशानी ना हो तो। मुझे अगले शहर तक जाना है। मैंने कहा, ठीक है, चलो बैठो। वह ट्रक में बैठ गई और मैं फिर से ड्राइव करने लगा। मैंने पूछा, तो तुम्हारा नाम क्या है? उसने कहा, मेरा नाम निशा है। हम बातें करने लगे। निशा एक मॉडल थी और कल उसे एक फ़ोटो शूट के लिए अगले शहर जाना था। मुझे लगा कि वह एक अच्छी लड़की है। कुछ देर बाद मेरी नज़र मेरी गाड़ी के पीछे की तरफ गई। मुझे एक काले रंग की कार दिखाई दी जो मेरे पीछे पीछे आ रही थी। वह काफ़ी तेज़ स्पीड से चल रही थी और मुझे टक्कर मारने की कोशिश कर रही थी। मैंने निशा से कहा, वहाँ पीछे गाड़ी में हमें टक्कर से मारने की कोशिश की जा रही है। मुझे लगता है कि उन लोगों के मन में कुछ गड़बड़ है। निशा डरी हुई लग रही थी। मैंने ट्रक की रफ्तार बढ़ा दी ताकि वह कार हमें पकड़ ना सके, लेकिन वह कार भी तेज हो गई। अचानक सामने सड़क पर एक व्यक्ति सामने आया। मुझे तुरंत ब्रेक लगाने पड़े। उस व्यक्ति ने हाथ में एक बंदूक लिए हुई थी। मैंने देखा कि वह पीछे से आ रही कार भी रुक गई है और उसमें से कुछ लोग बाहर निकले। वे लोग हमारी तरफ आए और ट्रक के दरवाजे खोलने को कहा। हमारे पास कोई चारा नहीं था, इसीलिए मैंने दरवाज़ा खोल दिया। उनमें से एक व्यक्ति ने कहा, बाहर निकलो वरना मैं तुम दोनों को गोली मार दूंगा। हम दोनों निशा के साथ बाहर आ गए। उन लोगों ने हमारे हाथ पीछे बांध दिए और हमें अपनी कार में ढकेल दिया। फिर वे मेरे ट्रक में से सामान निकालने लगे। मैं समझ गया कि ये लोग रॉबर्स हैं और मेरे सामान को लूटना चाहते हैं। मैं बेचैन हो उठा क्योंकि वो सामान बहुत महंगा था, लेकिन मेरा जान बचाना ज़्यादा ज़रूरी था। जब वे लोग लूटपाट करने में व्यस्त थे तब मैंने निशा से कहा, निशा, हमें यहाँ से भागना होगा। मुझे पता है कि ये लोग हमारे साथ क्या करेंगे। जब मैं कहूँ तब हम दौड़कर उस पेड़ की तरफ भागेंगे।
निशा ने सिर हिलाया। जैसे ही वे लोग बिज़ी हुए, मैंने निशा को इशारा किया और हम पेड़ की ओर भागे। मुझे पीछे से गोलियों के चलने की आवाज़ सुनाई दी, लेकिन हम जल्दी से पेड़ के पीछे छिप गए। मुझे पता था कि हमारे पास वक्त कम है, क्योंकि वे हमें ढूँढने लगेंगे। इसीलिए मैंने निशा को कहा कि वह मेरी बात ध्यान से सुने। मैंने कहा, निशा, तुम इस झाड़ियों के रास्ते से चलती जाओ। कुछ ही दूरी पर एक गाँव है, वहाँ जाकर पुलिस को फ़ोन करना। मैं यहाँ रुककर इन लोगों का ध्यान भटकाऊँगा ताकि तुम भाग सको। निशा डरी हुई थी और बोली, नहीं अमित, मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ सकती, हमें साथ में ही जाना चाहिए। लेकिन मुझे पता था कि अगर हम दोनों साथ गए तो हम दोनों को ये लोग पकड़ लेंगे। इसीलिए मैंने कहा, नहीं निशा, मेरी बात मानो, तुम जाओ, मैं ठीक हूँ। आखिरकार निशा राज़ी हो गई। मैंने उसे रास्ता बताया और वह धीरे से झाड़ियों में गायब हो गई। फिर मैंने खुद को रॉबर्ट्स के सामने सरेंडर कर दिया। उन्होंने मुझे बुरी तरह से पीटा, लेकिन मैंने निशा के बारे में कुछ नहीं बताया। कुछ देर बाद पुलिस आ गई और मुझे बचा लिया गया। सारे रॉबर्ट्स अरेस्ट कर लिए गए। बाद में पता चला कि निशा ने ही समय रहते पुलिस को फ़ोन करके मेरी जान बचाई थी। मैं निशा का आभारी हूँ कि उसने मेरी मदद की। अगर वह ना होती तो शायद मैं आज ज़िंदा ना होता। मुझे अब उस घटना का ज़िक्र करने में भी डर लगता है, लेकिन मैं खुद को भाग्यशाली मानता हूँ कि हम उन खूंखार रॉबर्ट्स से बच निकले।